प्रवाइक निचे यार इसे पहले तो मैं इलेक्षन कमिशन का भार मानता हूँ कि एक दो दिन का विराव कि मैं मिल गया और मेरा इसा भाग्य है कि अध्यात भी चेतना की भूमी पर जाने का मुझे कई वर्षों से अवसर मिलता रहा है इन दिनों केदारनाथ बार बार आने का मुझा मिलता है कि दारनाथ में जब आपदा आई और उस समय यहां पहुंचा था कि दिल में एक कसक थी कि कुछ करना चाहिए गुजरात में रहते हुए अपने तरह से कुछ कुछ करता रहता रहता है कि देखा होगा कि वैसे यहां तुटराखन में भी अनुकुल सरकार बनी तो आपने देखा होगा कि कि वैसे हां तीन-चार मेंने से ज़्यादा काम करने का अउसर नहीं मिलता है कि बर्फ रहती है पचास-बावन शुट तक बर्फ तो नहीं जाती है माइनस 20-25 डिग्री तक टेंपरेचर चला जाता है और जब काम पीक पर होता जो करीब 800,000 लोग काम करते हैं और इसका एक मास्टर प्लान बनाया है उसके आधार पर इसकी विकास का काम चल रहा है एक तो मेरे मन में रहता है कि समय मिले तो इसका रिवीव भी करूँ और दूसरा इस धत्ति से मारा एक विश्यवत नाता भी रहा है काने का मन कर जाता है कल से मैं यहां हूँ दो दिन कहाई कुंभा में रहने चला गया था एकांत का उसर और लंबे अर्शवत के बाद मिला और सामने ही चौवी सो घंदे बाबा के दर्शन हो सकते हैं ऐसी वो गुफा है उसमें छोपी सी छेत किया हुआ है महाँ से भी उसको पर मैं करता रहता हूँ तो एक प्रकार थे में वर्तमान के हिंदुस्तान के वातावान से पूरी तरह बहार था अलिप्त था यहीं खोया हुआ था ने कोई कॉम्मिनिकेशन रखा था ने कोई अपने आप में था यहां का जो डेवलोप्मेंट का मेरा मीशन है उसमें प्रकूती परियावरन और परियतन है वो तो हर प्रकार से समाना जाए लेकिन हां कि आस्ता और स्रथा है उसको हम और अधिक समानने के लिए क्या कैर कर सकते हैं हम कोई आध्यात्मिक चेतना में इजाबातों नहीं कर सकते हैं लेकिन इसमें कधिना या रुकावाटे डालने से तो अपने आपको बचा सकते हैं मेरी कोशिश यह है तो इस दिशा में प्रयास करो कच्छी टीम मिली है मुझे डेरिकेटर टीम है काम कर रही है मैं कभी वीडियो कंफरंस से मोनिटरिंग करता हूँ खुद वीडियो से पूरा यहां का व्यूजों लेता रहता हूँ कभी कबार मैं देख रहा हूं कि जब यह लात्रा का कभाड खुलते हैं तो सामान्य मानवी को तो आजय नगते चलोogen कभाड खुले हम ज threatens कि इसके पहले दो महिने लोगों को काम करते हैं रास्ते खोड़ने पड़ते हैं यहां जो आवश्यक्ता है वो सामान पहुंचाना पड़ता है कि एवरेट जिरी जिरे करके डेली 25,000 लोग पहुंचते हैं तो उन सब को सुभीधा मिने एक प्रकार से यह जबस्ता के तरस्ट से बहुत बड़ा काम होता है कि हमारे देश में इन चीजों की ज्यादा चर्चा बहुत कम होती हैं अगर यहां को यह का तकलिफ हो जाए तो महीं नुद बन जाती हैं परना सच्पित मैं लगर लोगों को यह कितना कर सुठा करके लोग आपकी आत्रा की चिंता करते हैं तो बेंगे जहां तक भरभान के चल्नों में आता हैं मैं कभी कुछ मांगता नहीं की यहां पर कल लग मैं कुछ महीं मांगता। और मांगने कि प्रवृत्ती से मैं सहमेद भी नहीं क्योंकि उसे ने तो आपको मांगने योग नहीं बनाया देने योग बनाया और ऐसी जगाए पर जातर के इश्वर ने देने योग उसको जोक्षमता दी और उसने समाज देवता को देनी चाहिए और समाज देवता अध्यात्व देवता उसका मिरंत निरंतर बना रहता भगवान शिवजी भगवान के दारनात बाबा भोलेनात ना सिर्फ भारत के पूरी मानवजात के शोग समरुद्वी कल्यान के लिए उसके आश्रवाद बने रहे मैं आप लोगों का भी आभारी हूँ क्योंकि मैं जानता हूँ कि चुनाव में पत्रकारिता के शेतर में काम करने वालों पर कितना प्रेसर रहता है और कितना फुजिकल स्ट्रेंड भी रहता है और मैं जुन के चुनावेने तो अपने आप में बड़े कशीन होता है उसके बावजूद भी आप लोग समय निकाल कर यहां पहुँचे आपके माध्यम से उत्राखन को और केदारनाफ में जरूर लाब होगा कि लोगों के विश्वात बैठेगा भी आपके दारनाफ में उस आपतला के बाद काफी व्यवस्था हो गई है आप आराम से जा सकते हैं कुछ समय यहां बिता सकते हैं तो एक प्रकार से आपके हाने से उत्राखन को लाब हुआ है उनके यात्राविकास को लाब हुआ है और देश वास्यों को भी लाब हुआ है आपके हाने के कारण क्योंकि यह खबरे पहुँचेगी तो लोगों को लगेगा चलो भई इस बार छुट्टियों में दुबाई सिंगापूर की में जाए के दामना चले जाए और मैं भी जानता हूँ कि मेरे देश के लोग सिंगापूर दुबाई भले जाए मुझे इत्राजी नहीं है लेकिन मेरे देश में भी भहुत कुछ देखने शर्षा मुझे जाना शुरू करें मैं फिर एक बार आप सबका बहुत बहुत आफार वेक्ते करता हूँ और इस्वर से प्राधना करता हूँ के आप लोगों को भी कोई कस्ट्र नहो आराम से अपने यहां स्थान पर वापिश पहुचे इस्वर आपकी तुपा करें देख खार माव दो घ्र समय जान बहुत never जारी से अरधना है तुसरा ही चुना ह new जबार आपकी तुपार कन स्ट्स्राब बढुटन 574 video जय स्ट्राईम जेटर मुट्वरा करता हूँ